बच्चों लोग, इस क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि tertiary butyl carbocation is more stable than secondary butyl carbocation. अब इसका रीजन क्या होता है, तो ध्यान ना, जो टर्सरी ब्यूटाइल कार्बोकैटायन होता है उसका स्ट्रक्चर हम ड्रॉ कर रहे हैं तो उसका स्ट्रक्चर ऐसा कुछ होता है। अब टर्सरी ब्यूटाइल कैटायन का जो डिग्री होता है थ्री डिग्री होता है, प्लस इसमें जो होता है आपका जो अल्फा एच है, अल्फा एच का नंबर नाइन होता है जो कि हाइपर कंजुगेशन शो करता है। और आपको पता होना चाहिए कि कार्बोकैटायन में जितना ज़्यादा हाइपर कंजुगेशन होगा उतना उसका स्टेबिलिटी क्या होता है, इंक्रीज करता है। तो इसके पास नाइन अल्फा एच है जो कि हाइपर कंजुगेशन शो कर सकता है। सिमिलरली अगर बात करते हैं हम लोग सेकेंडरी ब्यूटाइल कार्बोकैटायन का, दोस्तों फिगर ऐसा कुछ होता है। तो इसमें कार्बोकैटायन का डिग्री टू है और प्लस इसमें जो अल्फा एच का नंबर को अगर काउंट करते हो तो ये दोनों इस कैटायन का अल्फा पोजीशन हो गया। अल्फा एच का नंबर इसमें कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फाइव। तो इसमें पाँच अल्फा एच है जो कि हाइपर कंजुगेशन शो कर सकता है। तो आप देखोगे कि ज़्यादा इसमें स्टेबल कौन होगा, टर्सरी ब्यूटाइल कैटायन। क्यों? कि उसमें हाइपर कंजुगेशन नंबर क्या है, हाई है। तो due to more number of hyper conjugative figure आपका टर्सरी ब्यूटाइल कार्बोकैटायन क्या होगा, मोर स्टेबल देन होगा सेकेंडरी। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी। तो ड्यू टू हाइपर कंजुगेशन आपका टर्सरी ब्यूटाइल कार्बोकैटायन सेकेंडरी से ज़्यादा स्टेबल होता है। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस एंड सॉल्यूशन। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग आपके सामने चार कार्बोकैटायन दिया हुआ है, बोला इसमें कौन सा मोस्ट स्टेबल होगा। तो ध्यान देना, इस कैटायन को अगर आप देखते हो तो इस कैटायन का डिग्री टू है प्लस अल्फा एच का नंबर देखो तो अल्फा एच का नंबर इसमें हो जाएगा थ्री, क्योंकि इस पोजीशन पे एच ही नहीं है, इस अल्फा पे एच जो है नहीं है, तो अल्फा एच हो जाएगा, बस यहाँ पे तीन होगा। ठीक है, जो बी नंबर में कैटायन दिया हुआ है, इस कैटायन का डिग्री कितना होगा, डिग्री होगा टू प्लस अल्फा एच का नंबर का बात करते हैं तो अल्फा ए और ए है तो इसमें अल्फा एच का नंबर हो जाएगा फोर। जो सी नंबर कार्बोकैटायन है, सी नंबर कैटायन का अल्फा एच कितना होगा, तो इसका अल्फा पोजीशन ए दोनों है तो इसका अल्फा एच हो जाएगा फाइव। जो डी नंबर कैटायन है उसका अल्फा पोजीशन कौन सा होगा, ए अल्फा पोजीशन होगा, तो अल्फा एच का नंबर हो जाएगा टू। तो सिंपल सा है कि कार्बोकैटायन स्टेबिलिटी जो होता है तो carbocation stability proportional to alpha H होगा, प्रोपोर्शनल टू हाइपर कंजुगेशन। और हाइपर कंजुगेशन कब ज़्यादा शो करता है बच्चों लोग, जब अल्फा एच का नंबर ज़्यादा होगा। इसका मतलब अल्फा एच जहाँ मैक्सिमम होगा वो मोस्ट स्टेबल होगा। तो अल्फा एच मैक्सिमम कहाँ दिख रहा है आप लोग को, तो ऑप्शन जो है आपके पास सी है, सी ऑप्शन में अल्फा एच का नंबर इसके से मैक्सिमम है, तो इन चारों में मोस्ट स्टेबल कैटायन होगा ऑप्शन सी।
बच्चों लोग ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस एंड सॉल्यूशन। इस तरह के कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी के लिए हमारे साथ बने रहें। मिलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पे। बच्चों लोग इस क्वेश्चन में आपके पास चार ऑप्शन दिया हुआ और बोला है किस ऑप्शन में माइनस आई इफेक्ट का ऑर्डर जो है वो करेक्ट लिखा होता है। ध्यान देना, आपके पास एक एफ है, एक एन एच टू है, एक ओ आर है और कहीं कहीं ओ एच है। तो ध्यान देना, एफ का जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होता है, एफ का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होता है फोर, जो ऑक्सीजन होता है उसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का वैल्यू होता है थ्री पॉइंट फाइव और एन का होता है अराउंड थ्री के आसपास। तो सिंपली याद रखना कि जब भी आप आई इफेक्ट कंपेयर करते हो तो जो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा उसका माइनस ए पावर क्या होता है, हाई होता है। तो और आप देखोगे तो एफ का जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाईएस्ट है तो एफ का माइनस ए पावर क्या होगा, हाईएस्ट होगा, ठीक है। एफ के बाद आएगा ओ का, तो ओ आर होगा, और ओ आर के बाद होगा एन, नाइट्रोजन सेंटर यानी एन एच टू हो जाए, ठीक है। या फिर अगर एन पे दो आर लगा भी देंगे तो यानी एन एन एच टू हो या फिर एन आर टू हो, इसका ही माइनस ए पावर क्या होगा, ओ आर से पीछे रहेगा, ठीक। तो आप देखोगे तो ऑप्शन जो बी है, बी में एफ सबसे हाईएस्ट होगा, फिर ओ है, फिर एन है, तो बी ऑप्शन सही है, ठीक है। इवन इनफैक्ट आप देखोगे तो आप देखो तो ऑप्शन जो ए है, ए में भी एफ हाईएस्ट है, फिर ओ है, फिर एन है, तो ए भी क्या होगा, करेक्ट होगा। यानी इस क्वेश्चन का दो आंसर सही होगा, ऑप्शन ए भी सही होगा और ऑप्शन बी भी सही होगा, ठीक है। कभी कभी इसमें कंफ्यूजन हो सकता है कि आप और पूछ सकते हो कि सर एन एच टू और एन आर टू में किसको हम आगे करें, तो ध्यान देना एन एच टू और एन आर टू का जब आप कंपेयर करते हो ना, तो आप क्या करना, जो आर ग्रुप है, आर ग्रुप का नेचर होता है प्लस इफेक्ट होता है, तो एन क्या होगा, एन एन डेंसिटी पुल करेगा दोनों साइड से, अब जो आर है, आर डेंसिटी एन को देगा, तो कहीं ना कहीं जो आर है एन के माइनस ए पावर को डिक्रीज करेगा थ्रू डोनेशन। तो एन आर टू और एन एच टू में अगर आपको कंपेयर करना होगा तो एन आर टू का जो पावर होगा एन एच टू से पीछे जाएगा। अब आप देख रहे हो कि आपके पास दो बार पूछा हो नीट में, दो हज़ार अठारह में और उन्नीस सौ अंठानवे में। तो आप इसमें प्रॉब्लम के बस ये था कि आपके पास ए और बी ऑप्शन दोनों करेक्ट है, तो मेरा एडवाइस है कि किसी एक को टिक मार लेना, ठीक है। तो मेरे हिसाब से या तो क्वेश्चन बोनस जाएगा या तो दोनों में से कोई ऑप्शन करेक्ट रहेगा। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग आपके सामने नाइट्रोबेंजीन में अगर हम इलेक्ट्रोफाइल अटैक करते हैं तो इलेक्ट्रोफाइल जो अटैक होता है उसका पोजीशन पॉसिबल है। तो मान लेते हैं कोई इलेक्ट्रोफाइल वाई प्लस अगर अटैक करेगा तो या तो ऑर्थो पे करेगा या तो मेटा पे कर सकता है या तो पारा पे कर सकता है, ठीक है। तो ये पॉसिबिलिटी है। तो इस क्वेश्चन में क्या किया है, वाई को अलग अलग पोजीशन में अटैक करके कटायन बनाया है और आपसे बोला गया है कि कौन सा ज़्यादा स्टेबल होगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को दो तरीके से आपको समझाते हैं। तो अगर आपको बेंजीन का बेंजीन का रिएक्शन क्लियर है तो आपको पता है कि नाइट्रो ग्रुप क्या होता है, माइनस एम ग्रुप होता है, यानी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होता है। तो नाइट्रो क्या करता है, नाइट्रो अपने ऑर्थो एंड पारा पोजीशन से डेंसिटी को खींच लेता है। तो नाइट्रो ग्रुप क्या करेगा, जब रेजोनेंस करता है तो या तो इसका रेजोनेंस आप देखोगे तो नाइट्रो रेजोनेंस अगर हम लोग परफॉर्म करते हैं तो ये अपने ऑर्थो और पारा पोजीशन से डेंसिटी को विड्रॉ करता है, ठीक है, डेंसिटी को विड्रॉ करता है। यहाँ पॉजिटिव बनेगा, अगली बार पॉजिटिव जो है यहाँ मूव करेगा इस पॉइंट पे, फिर पॉजिटिव यहाँ मूव करेगा, यानी इसका ऑर्थो पारा पे डेंसिटी खत्म हो जाता है। तो इलेक्ट्रोफाइल को ऑर्थो पारा पे डेंसिटी मिलेगा नहीं, तो इलेक्ट्रोफाइल बाय डिफॉल्ट अटैक कहाँ करेगा, तो इलेक्ट्रोफाइल बाय डिफॉल्ट अटैक करता है मेटा पोजीशन पे। यानी इस केस में आपका जो अटैक हो इलेक्ट्रोफाइल का वो होगा आपके मेटा पोजीशन पे। अब इलेक्ट्रोफाइल का तुम बॉन्ड तोड़ोगे तो मेटा पे अगर अटैच करते हो इलेक्ट्रोफाइल को, तो मान लेते हैं कि यहाँ पे हम वाई को अटैच कर दिए तो यहाँ पे चार्ज टूट, टूटता नेगेटिव, यहाँ बनेगा पॉजिटिव, ठीक है, बाकी बॉन्ड इंटैक्ट रहेगा। तो मेटा पे जो अटैक है आप देखोगे आपका ऑप्शन सी से मैच कर रहा है। तो इस तरीके से क्वेश्चन को आप सॉल्व कर सकते हो कि ये ज़्यादा बेटर तरीका है अटैक करने का, यानी यहाँ पे मेटा पे नेगेटिव बना के वाई को जोड़ देंगे, पॉजिटिव यहाँ बचेगा, जो कि ऑप्शन सी में दिखाया हुआ है, ठीक है। तो ये नहीं सबसे स्टेबल क्या होगा, सी होगा। इनफैक्ट ये तो पहला तरीका हुआ। सेकेंड तरीका मैं आपको समझाता हूँ, ध्यान सुनना, जो और फंडामेंटल तरीका है। आप क्या करना, आपको फोकस करना है कटायन स्टेबिलिटी। तो ध्यान देना, जो नाइट्रो है, नाइट्रो में अगर हम एन सेंटर को देखें तो नाइट्रो का जो एन सेंटर है उसे चार्ज पॉजिटिव का पोलरिटी होता है, क्योंकि ओ ज़्यादा अल्टरनेटिव है। तो अगर ये पाई क्लाउड टूटेगा यहाँ से तो यहाँ पे नेगेटिव क्रिएट होगा, यहाँ पे पॉजिटिव क्रिएट होगा। तो यानी एन पे चार्ज पॉजिटिव क्रिएट होना चाहता है। तो एन अगर पॉजिटिव क्रिएट होगा तो इसके बगल में, यानी इस पोजीशन का हम बात कर रहे हैं, इस पोजीशन में अगर चार्ज पॉजिटिव बना दोगे तो यहाँ पे पॉजिटिव क्या होगा, हाईली अनस्टेबल, ये हो जाएगा हाईली अनस्टेबल। तो अब देखो कि किस किस फिगर में यहाँ पॉजिटिव बनेगा, तो जहाँ भी बनेगा ये हो जाएगा हाईली अनस्टेबल। तो जो आपका कटायन यहाँ पे नहीं आना चाहिए, नहीं एन के पास में कटायन नहीं बनना चाहिए। जहाँ भी एन के बगल में कटायन बनेगा वो कटायन क्या होगा, हाईली अनस्टेबल, ठीक है। तो अब देखो ऑप्शन देखो, अभी पहला जो ए ऑप्शन है यहाँ पे पॉजिटिव बनाए हो, इस पाई बॉन्ड को अगर हम तोड़ते हैं तो ये बनेगा नेगेटिव, ये बनेगा पॉजिटिव। तो आपके पास नाइट्रोजन के पास पॉजिटिव बन गया, यानी क्या हो जाएगा, अनस्टेबल हो जाएगा। बात समझ में आया? जो ऑप्शन बी आप देख रहे हो, बी में ऑलरेडी देखो यहाँ पे बना के दिखा दिया कि एन के पास में क्या बना, पॉजिटिव, तो ये भी क्या होगा, अनस्टेबल हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन डी में देखो, डी में भी क्या है, यहीं पे पॉजिटिव बना दिया है, जो कि क्या होगा, एन के पास पॉजिटिव क्या होगा, अनस्टेबल हो जाएगा, क्योंकि एन सेंटर ऑलरेडी पॉजिटिव है तो दोनों पॉजिटिव एडजस्टमेंट में क्या होगा, रिपल्सिव नेचर का होगा, तो वहाँ पे सिस्टम क्या होगा, अनस्टेबल हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए ए बी डी इन तीनों में क्या हो रहा है कि एन के जस्ट एडजस्टमेंट में पॉजिटिव बन रहा है, तो क्या होगा, हाईली अनस्टेबल। तो बेटर ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन सी बेटर होगा, क्योंकि यहाँ जो पॉजिटिव बना है ये एन के ऊपर नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा, तो ये पॉजिटिव यहाँ है, अगर पाई वन को इसको हम तोड़ते भी हैं तो यहाँ पे क्या बनेगा, नेगेटिव, यहाँ बनेगा पॉजिटिव।
और इस पाई को अगर ब्रेक करोगे तो यहाँ क्या बनेगा, नेगेटिव बनेगा, यहाँ बनेगा पॉजिटिव। तो कहीं भी देखना सी वाले ऑप्शन में एन के एडजेसेंट में आपके पास नेगेटिव बन रहा है, पॉजिटिव नहीं बन रहा है, यानी ये चार्ज ब्रेकेज में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, इसलिए आपका जो ऑप्शन होगा सी होगा। तो I hope ये आपको क्लियर हो चुका होगा अच्छे से। इस तरह के क्लियर कॉन्सेप्ट के एक्सप्लेनेशन के लिए हमारे साथ बने रहें। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों लोग, इस क्वेश्चन में आपसे बोला गया कि कौन सा स्टेटमेंट जो होगा इलेक्ट्रोफाइल के लिए करेक्ट होगा। तो ध्यान देंगे, इलेक्ट्रोफाइल किसको बोलता है, तो इलेक्ट्रोफाइल ऐसा स्पीसीज होता है जो लोन पे एक्सेप्ट करेगा, जिसके पास इलेक्ट्रॉन का कमी होगा। तो या तो इलेक्ट्रोफाइल पॉजिटिव चार्ज होगा, या तो अगर न्यूट्रल होगा तो उसके पास वैकेंट खा-, ऑर्बिटल खाली होना चाहिए। तो वैकेंट ऑर्बिटल जो होना चाहिए खाली होना चाहिए। बात समझ में आया? या तो पॉजिटिव होगा या तो ऑर्बिटल क्या होगा, वैकेंट होना चाहिए, खाली होना चाहिए, ठीक है। तो आप देखोगे आपका जो स्टेटमेंट सी है तो उसमें बोला हुआ इलेक्ट्रोफाइल कैन आइदर न्यूट्रल और positive charge species which can accept pair of electron, यानी इलेक्ट्रोफाइल आपका इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा, क्यों, उसके पास इलेक्ट्रॉन का कमी है, उसके पास डेफिशिएंसी है, तो फ्रॉम द न्यूक्लियोफाइल। तो ये स्टेटमेंट क्या होगा, करेक्ट होगा। तो फोर्टी इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा ये होगा ऑप्शन सी। अब जो पहला स्टेटमेंट था उसमें बोला इलेक्ट्रोफाइल नेगेटिव चार्ज होता है, ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा। बी में क्या बोला, इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है, जनरली न्यूट्रल स्पीसीज होता है and can form by accepting pair of electron from nucleophile. तो इसमें क्या है, जनरली न्यूट्रल जो लिखा है इसके कारण गलत होगा। इलेक्ट्रोफाइल जनरली क्या होता है, पॉजिटिव होता है और न्यूट्रल दोनों हो सकता है, इसलिए भी स्टेटमेंट क्या होगा, इनकरेक्ट हो जाएगा। डी ऑप्शन में क्या बोला हुआ है, electrophile is a negative charge species, फिर ये गलत हो जाएगा। बात समझे? तो ये था इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों इस क्वेश्चन बोला गया कि कौन सा स्टेटमेंट जो है आपके न्यूक्लियोफाइल के लिए करेक्ट नहीं होगा। तो ध्यान देना, न्यूक्लियोफाइल जो होता है इलेक्ट्रॉन रिच होता है, तो न्यूक्लियोफाइल पे या तो डेंसिटी जो है लोन पर होना चाहिए या तो उस पर चार्ज नेगेटिव होना चाहिए, यानी इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज होगा, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन रिच है मतलब इलेक्ट्रॉन देगा, इलेक्ट्रॉन देगा। तो अमोनिया इज ए न्यूक्लियोफाइल, ये भी सही है क्योंकि अमोनिया के पास लोन पर होता है इन सेंटर पे, तो क्या होगा, ये देगा, यानी ऑप्शन ए करेक्ट होगा। Nucleophile electron attack low electron density site, ये भी सही है क्योंकि न्यूक्लियोफाइल क्या होता है, इलेक्ट्रॉन रिच होता है, तो इलेक्ट्रॉन रिच होगा तो क्या होगा, वहाँ अटैक करे जहाँ पर इलेक्ट्रॉन का क्या है, कमी है, डेफिशिएंसी है, यानी बी स्टेटमेंट भी क्या होगा, करेक्ट होगा। Nucleophile are not electron seeking, ये भी सही है कि इलेक्ट्रॉन तो वो देगा, उसके पास ऐसा इलेक्ट्रॉन है तो वो देगा, इलेक्ट्रॉन सीक नहीं करेगा, ठीक, तो सी भी करेक्ट होगा। हमको इस क्वेश्चन बोला है कौन सा इनकरेक्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बोला जा रहा है, इनकरेक्ट कौन सा है, तो ऑप्शन जो डी है न्यूक्लियोफाइल is Lewis acid incorrect है, क्योंकि न्यूक्लियोफाइल जो है इलेक्ट्रॉन पेयर देता है ना कि लेगा। जैसे एन है अमोनिया, तो यहाँ पे डेंसिटी ये देता है, तो न्यूक्लियोफाइल क्या होता है, लेविस बेस होता है, लेविस एसिड नहीं, यानी ऑप्शन डी क्या होगा हमारा इनकरेक्ट होगा। और अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन का डिमांड यही, यही जो है यही मेरा आंसर होगा। ठीक है, तो बच्चों लोग ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग इस क्वेश्चन में बोला गया है कि आपके पास साइक्लोपेंटेनॉन दिया हुआ है और इसमें अटैक कर रहे हैं मिथाइल मैंगनीज लिथियम से, सी एच थ्री एल आई से। तो सी एच थ्री एल आई में लिथियम का जो पोलरिटी है पॉजिटिव है और सी का पोलरिटी क्या है नेगेटिव है। अब इसमें आप अटैक करो तो ये पाई बॉन्ड टूटेगा। अब ये पाई बॉन्ड आप तोड़ोगे तो ओ पे चार्ज क्या आएगा, ओ पे नेगेटिव आएगा और सी एच थ्री यहाँ जो पॉजिटिव बनेगा इस पे सी एच थ्री को जोड़ देना आपको, यानी आपका सिस्टम कुछ इस तरह के कंपाउंड क्रिएट करेगा। ठीक, तो अल्टीमेटली आपके सिस्टम में क्या क्रिएट हो रहा है, तो आपके सिस्टम में अनायन क्रिएट हो रहा है। यहाँ पे ओ पे नेगेटिव है तो आप बोलोगे ऑप्शन सी ही होगा इसका करेक्ट, साइक्लोपेंटेनॉइल अनायन का फॉर्मेशन होता है। तो बच्चों लोग ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस एंड सॉल्यूशन। इस तरह के सिंपल और क्लियर एक्सप्लेनेशन के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों लोग आपके पास इस क्वेश्चन में न्यूक्लियोफिलिक रिएक्शन का एक एग्जांपल दिया हुआ और बोला इसमें कौन सा इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्लेसमेंट का जो एरो है वो करेक्ट होगा। तो ध्यान देना, अगर कोई न्यूक्लियोफाइल अटैक करे सिस्टम में तो chlorine as a leaving group तो बाहर जाएगा, यानी यहाँ का जो क्लाउड है क्लोरीन लेकर बाहर चला गया। ठीक है, तो आप पढ़े होगे S N one S N two, जहाँ पे क्या होता है कि अगर कोई भी हैलाइड होता है तो हैलाइड क्या होता है डेंसिटी लेकर निकल जाता है, तो हैलाइड यहाँ डेंसिटी लेकर निकल गया। अब यहाँ पे क्या चार्ज क्रिएट होगा, पॉजिटिव, इस पॉजिटिव पे ये पाई बॉन्ड क्या होगा, ब्रेक करके जंप करेगा। ठीक है, तो ये क्लाउड यहाँ मूव करेगा इस पॉजिटिव खत्म करने के लिए, तो यहाँ पे डेफिशिएंसी क्रिएट होगा। अब यहाँ डेफिशिएंसी जो है, यहाँ मिथाइल जो ग्रुप है वो प्लस आई की तरह काम करेगा, डेंसिटी देगा। तो आप देखोगे ऑप्शन ए का जो पूरा जो इलेक्ट्रॉन का जो फ्लो है वो करेक्ट ड्रॉ किया हुआ है। ठीक, तो बी में क्या दिक्कत है, क्लोरीन का डिस्प्लेसमेंट को नहीं लिखा हुआ है। सी में प्रॉब्लम क्या, सी में यहाँ का जो फ्लो उसको मेंशन नहीं किया है। डी में दिक्कत है कि यहाँ और यहाँ का फ्लो जो है ये ऐसे दिखा दिया है, गलत है। तो आप देखो कि बी सी डी का जो फ्लो है वो गलत दिया हुआ है, तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, ये होगा ऑप्शन ए। तो बच्चों लोग ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस एंड सॉल्यूशन। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग आपके सामने तीन रेडिकल का फिगर दिया हुआ है, बोला गया है कि इसमें हाइपर कंजुगेशन किसमें होगा। तो ध्यान ना, हाइपर कंजुगेशन होने के लिए आपके पास अल्फा पोजीशन में हाइड्रोजन होना चाहिए, यानी आपके पास अल्फा एच होना चाहिए। अल्फा एच किसको बोलते हैं, जो कि लिंक होता है अल्फा कार्बन से। प्रोवाइडेड अल्फा कार्बन का जो हाइब्रिडेशन होगा ये होना चाहिए एस पी थ्री होना चाहिए। ठीक है, अब ध्यान ना ऑप्शन वन में ये पोजीशन अल्फा बट यहाँ पे एच नहीं है, ये पोजीशन अल्फा यहाँ भी एच नहीं है, तो ये पहला जो फिगर है हाइपर कंजुगेशन शो नहीं करेगा। जो सेकंड फिगर है, सेकंड फिगर में जो इसका अल्फा पोजीशन जो फिनाइल रिंग से लिंक है, तो इसको अगर आपको मैं ड्रॉ करके दिखाऊं तो ये फिगर कुछ ऐसा दिखेगा आपको। तीन पी, तीन, तीन फिनाइल लिंक है इस कार्बन से, ठीक, अब यहाँ लिंक है तो ध्यान देना, ये जो अल्फा पोजीशन यहाँ पे, यहाँ पे ये सब तीनों अल्फा पोजीशन यहाँ पे एच ही नहीं है, तो एच नहीं है तो क्या होगा, ये भी हाइपर कंजुगेशन शो नहीं करेगा। जो थर्ड ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन में इस रेडिकल का यहाँ अल्फा है और यहाँ पे एक एच आपको दिख रहा है, एक एच यहाँ भी दिखेगा। तो ध्यान देना, हाइपर कंजुगेशन शो करने के लिए ये पोजीशन ब्रिजहेड है, तो ब्रिजहेड पोजीशन का एच को हम हाइपर कंजुगेशन शो नहीं करते हैं, तो ब्रिजहेड पोजीशन भी आपका अल्फा पोजीशन नहीं होना चाहिए। बट ध्यान देना, यहाँ जो पोजीशन में एक एच मुझे दिख रहा है, ए एच, ये पार्टिसिपेट करेगा हाइपर कंजुगेशन में, पार्टिसिपेट्स इन हाइपर कंजुगेशन। तो अल्टीमेटली जो आपका थर्ड फिगर है उसमें आपके पास एक अल्फा पोजीशन है जो कि वहाँ से हाइड्रोजन आपके हाइपर कंजुगेशन में पार्टिसिपेट कर सकता है। तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा ये होगा ऑप्शन वन, यानी ए। तो बच्चों लोग ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। इस तरह के क्लियर एंड सिंपल एक्सप्लेनेशन के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों लोग यहाँ पे बोला हुआ है कि जब हम कार्बन क्लोरीन का बॉन्ड तोड़ेंगे तो किसमें सबसे मोस्ट स्टेबल कटायन मिलेगा। ध्यान देना, अगर आप पहले फिगर में से बॉन्ड को तोड़ते हो, ठीक, तो यहाँ जब बॉन्ड टूटेगा तो कटायन कहाँ मिलेगा, कटायन आपको यहाँ मिलेगा। इसमें क्या रेजोनेंस हो रहा है, तो इसमें रेजोनेंस हो रहा है, कटायन और कटायन स्टेबल होगा। सेकंड वाले केस में क्या है कि जब आप बॉन्ड तोड़ते हो यहाँ पे, तो बॉन्ड तोड़ोगे आप तो पॉजिटिव यहाँ बनेगा, यहाँ बॉन्ड टूटेगा और यहाँ बॉन्ड टूटेगा, तो ये आपका हर केस का पॉजिटिव में बना कर आपको दिखा दे रहा हूँ। तो ये पॉजिटिव यहाँ बनेगा, ये पॉजिटिव यहाँ बनेगा, ये पॉजिटिव यहाँ बनेगा। अब जो ऑप्शन बी है उसमें कटायन में अल्फा एच दो है बट और नाइट्रो का माइनस आई इफेक्ट है, नाइट्रो का माइनस आई इफेक्ट है। ऑप्शन सी में जो कटायन बना है उसमें अल्फा एच का नंबर क्या होगा, सिक्स होगा, और डिग्री क्या होगा, डिग्री टू होगा, ठीक है। ऑप्शन डी वाले कटायन में आपका अल्फा एच का नंबर क्या होगा, नाइन होगा, डिग्री थ्री होगा, ठीक है। ध्यान देना, नॉर्मली क्या होता है, नॉर्मली रेजोनेंस का स्टेबिलिटी ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होता है, बट आपको एक चीज़ याद आना चाहिए कि जो नाइन अल्फा एच का जो कटायन होता है, यानी जो कार्बोकैटायन का हम बात कर रहे हैं, एक्सेप्शन होता है के पास, ये कटायन का स्टेबिलिटी जो होता है इस बेंजाइलिक कटायन से ज़्यादा होता है, यानी रेजोनेंस वाले से इस फिगर से ज़्यादा निकल जाए, आगे निकल जाएगा। यानी ऑप्शन ए और डी को हम देखें तो ए होना चाहिए था बट डी एक्सेप्शन होता है, तो डी फिगर इससे ज़्यादा स्टेबल होगा, यानी ऑप्शन डी इसका करेक्ट होगा।
ठीक है, तो ये ये नीट में दो तीन बार आ चुका है, तो आपको याद कर लेना है कि नाइन अल्फा एच का जो के, ये वाला केस होता है आपके बेंजाइलिक कटायन से ज़्यादा स्टेबल होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन डी। तो बच्चों लोग इस तरह के सिंपल एंड क्लियर एक्सप्लेनेशन के लिए हमारे साथ बने रहे। मिलते हैं लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों लोग बोला गया है कि ये जो रेडिकल है एरोमेटिक है, तो ध्यान देना अगर रेडिकल एरोमेटिक है तो इस, इसमें रेडिकल का कोई मतलब ही नहीं है, इसको आप मत सोचो, आप सोचो बस बेंजीन रिंग पे, क्योंकि बेंजीन रिंग का पार्ट ही एरोमेटिक है। अब बेंजीन एरोमेटिक क्यों होगा? क्योंकि इसके पास हकर रूल फॉलो करेगा, यानी इसके पास सिक्स पी ऑर्बिटल होगा और सिक्स अनपेयर इलेक्ट्रॉन होगा। तो इसका जो आंसर होगा एरोमेटिक होने का रीजन क्या हो जाएगा, due to six p orbital and six unpaired electrons. ठीक है, यानी क्या होगा, ये साइक्लिक होगा, प्लेनर होगा और पाई इलेक्ट्रॉन का नंबर क्या होगा, फोर एन प्लस टू, यानी कितना होगा, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन होगा, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन, यानी हकर रूल को ओबे करेगा। तो बच्चों लोग ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों लोग यहाँ पे कुछ कटायन का लिस्ट दिया हुआ और बोला है इनको स्टेबिलिटी के अकॉर्डिंग अरेंज करो इंक्रीजिंग ऑर्डर में। तो ध्यान देना, पहला जो कटायन है, पहला कटायन जो है उसको अगर आप देखोगे थोड़ा सा ओपन करके तो ये कटायन कुछ ऐसा दिखेगा। तो इस कटायन का अल्फा एच का नंबर बताओ मेरे को। तो इस कटायन का जो अल्फा पोजीशन है आपको दिख रहा होगा, ये इसका अल्फा पोजीशन है, ए बी अल्फा है, ए बी अल्फा है। तो अल्फा एच यहाँ से तीन, यहाँ से तीन, यहाँ से दो, यानी आठ अल्फा एच होगा इसका। बात समझे? जो टू में है, टू में आपके पास जो फिगर है वो टर्सरी ब्यूटाइल कटायन है। अब इसका अल्फा एच कितना होता है बताएंगे आप लोग बच्चों लोग। तो टर्सरी ब्यूटाइल कटायन का जो अल्फा एच का नंबर होता है वो हो जाएगा नाइन अल्फा एच हो जाएगा। बात समझे? अब जो आपके पास थर्ड फिगर है, थर्ड फिगर बेसिकली ऐसा कुछ है, तो इसमें आपके पास अल्फा एच का नंबर कितना हो जाएगा, तो ये अल्फा एच हो जाएगा आपके पास सिक्स। ठीक, फोर्थ वाले में अल्फा एच कितना हो जाएगा थ्री, और फिफ्थ वाले में अल्फा एच तो जीरो है। तो सिंपली इसको आप अल्फा एच के बेसिस पे अरेंज कर सकते हो। तो अल्फा एच हाईएस्ट कहाँ पे है, ऑप्शन टू में। अल्फा एच लोएस्ट कहाँ पे है, ऑप्शन फाइव में। तो फाइव का स्टेबिलिटी सबसे लिस्ट होगा और टू का सबसे हाईएस्ट होगा। तो फाइव का लिस्ट और टू का हाईएस्ट दिया हुआ ऑप्शन ए में। ठीक, तो ऑप्शन ए जो होगा करेक्ट होगा, बाकी भी चेक कर लेते हैं। तो टू में सबसे ज़्यादा अल्फा एच है, टू के बाद वन में है, अल्फा एच कितना था टू में है, नाइन था। वन में अल्फा एच कितना था बच्चों लोग, आठ था। थर्ड में अल्फा एच कितना था, थर्ड में अल्फा एच क्या था बच्चों लोग, सिक्स था। फोर्थ में अल्फा एच थ्री है और यहाँ पे जीरो है। तो अल्फा एच के बेसिस पे आप इसको सिंपली आप अरेंज कर सकते हो। तो बच्चों लोग ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। इस तरह के सिंपल एंड क्लियर एक्सप्लेनेशन के लिए हमारे साथ बने रहें। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों लोग आपसे बोला गया है कि बेंजाइलिक कार्बोकैटायन का हाइब्रिड, हाइब्रिड ऑर्बिटल क्या होगा। तो ध्यान देना, इस कटायन में एक कटायन क्या है, तीन बॉन्ड बनाया हुआ है, और एक ऑर्बिटल से खाली होगा। तो आप देखोगे तो इसमें सिग्मा बॉन्ड तीन है तो इसका जो हाइब्रिडेशन होगा, इसका हाइब्रिडेशन हो जाएगा एस पी टू। तो आपका जो ऑप्शन ए होगा करेक्ट। तो बच्चों लोग ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों यहाँ पे कुछ अल्केन्स दिया हुआ है और उसके बॉन्ड को तोड़ करके रेडिकल बनाया हुआ है। तो बोला गया है कि आपको रेडिकल स्टेबिलिटी के अकॉर्डिंग इसको अरेंज करना है। तो सिंपल है, जिसका अल्फा ज़्यादा होगा, जिसका अल्फा ज़्यादा होगा वो रेडिकल उतना ही स्टेबल होगा। तो ध्यान देना, आप देखोगे ऑर्डर में तो आप सारे रेडिकल का अल्फा एच काउंट कर लेते हैं। तो इसका अल्फा एच कितना है नाइन, इसका अल्फा एच कितना है थ्री, इसका अल्फा एच क्या होगा सिक्स और इसका अल्फा एच होगा आठ। तो आप देखो ये ऑर्डर तो गलत दिया हुआ है। तो आप देखोगे इसको तो सबसे बेटर ऑर्डर कहाँ दिखेगा, ऑप्शन बी में। नाइन इसमें है, एट इसमें है, सिक्स है और थ्री है। यानी अल्फा एच के बेसिस पे जिसका अल्फा ज़्यादा होगा उस रेडिकल क्या होगा, ज़्यादा स्टेबल होगा due to more number of hyper conjugation. तो इसमें कॉन्सेप्ट अप्लाई, कॉन्सेप्ट क्या अप्लाई हुआ आपको बच्चों लोग, हाइपर कंजुगेशन। ठीक है, तो ऑप्शन बी होगा इसका करेक्ट आंसर। तो बच्चों लोग ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों लोग आपके सामने चार रिएक्शन दिया हुआ है और बोला इसमें कौन सा रिएक्शन ऐसा होगा जहाँ पे न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन ऑकर करेगा। तो ध्यान देना, जो पहला रिएक्शन है उसमें क्या है, अल्किन है। अल्किन में क्या होता है कि अल्टीमेटली आपका इलेक्ट्रोफाइल का अटैक पहले होता है, तो इसमें इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन होता है। अल्किन में क्या होता है, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन होता है। ठीक है, ऑप्शन बी में एक आपके पास अल्डिहाइड दिया है, उसमें ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का अटैक कर रहे हैं। तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में होता क्या है कि आपका जो अल्डिहाइड का पाई बॉन्ड है टूटेगा और इसमें ग्रिग्नार्ड से आपका आर जो है अटैच होता है, इसको बोलते हैं हम लोग न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। तो ये न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन है। ठीक है, ऑप्शन डी में जो एग्जांपल दिया उसमें भी क्या है कि अल्डिहाइड पे एसिन का एडिशन हो रहा है, तो इसको भी आप डालोगे न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन में, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन में डालोगे आप। ठीक है, अब जो ऑप्शन सी आपको दिख रहा है, सी में क्या है कि अमोनिया एक, एक न्यूक्लियोफाइल है, तो अमोनिया इन करेगा तो ब्रोमीन बाहर निकल जाएगा, बी आर माइनस बाहर निकल जाएगा। तो इसमें एक न्यूक्लियोफाइल आ रहा है और दूसरा नेगेटिव एंड न्यूक्लियोफाइल बाहर चला जा रहा है, तो इसको बोल सकते हो कि ये रिएक्शन एग्जाम्पल होगा आपके न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन का। तो ऑप्शन सी हमारा क्या होगा, करेक्ट होगा। तो बच्चों लोग ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस एंड सॉल्यूशन। इस तरह के एनालिसिस के लिए हमारे साथ जुड़े रहे हैं। मिलते हैं हम लोगों को नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों लोग आपके सामने यहाँ पे चार रिएक्टेंट पार्टिकल दिया हो, बोला इसमें कौन सा रिएक्टेंट जो होगा वो मोस्ट रिएक्टिव होगा टुवर्ड्स इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन या इलेक्ट्रोफिलिक रिएजेंट। तो ध्यान देना इस सारे फिगर में मिथाइल कॉमन है, तो मिथाइल को हटा लो, आपको बहुत मिथाइल बॉदर नहीं करेगा। तो बाकी जो भी ग्रुप अटैच किया उसको देखना है आपको। तो सिंपली है कि बेंजीन सिस्टम में इलेक्ट्रोफाइल अटैक फास्ट कब करेगा, जब जो ग्रुप अटैच है वो ग्रुप का प्लस एम पावर ज़्यादा होगा। तो प्लस एम यानी प्लस एम या प्लस are, तो ग्रुप जितना इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा रिंग में उतना ही इलेक्ट्रोफाइल क्या होगा, इजीली अट्रैक्ट होगा रिंग में। तो प्लस एम और प्लस, प्लस एम या प्लस एम पावर अगर बढ़ता है तो इलेक्ट्रोफाइल का अटैक क्या होता है, आसान होता है। ठीक है, तो इस केस में ध्यान देना, तो आप देखना है कि जो यहाँ पे ग्रुप्स लिखा हो उसको प्लस एम के अकॉर्डिंग हम अरेंज कर लेते हैं। तो ध्यान देना, इन सारे एग्जाम्पल में सबसे बेटर प्लस एम होगा ओ एच, ओ एच के बाद होगा ओ सी एच थ्री, उसके बाद होगा एन एच। अब N H C O C three में दिक्कत क्या है कि जो एन का लोन पेयर है वो रिंग के अलावा बाहर भी जा सकता है, तो रिंग को डेंसिटी कुछ कम मिलेगा। अगर सिर्फ सिम-, सिंपल एन होता, बाहर अगर रेजोनेंस नहीं होता तो एन का डेंसिटी क्या होता, ज़्यादा होता रिंग में, यानी एन का प्लस पावर ओ से आगे निकल जाता, ठीक है। और लास्ट में होगा सी एच टू एच, क्योंकि सी पे कोई फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है तो कार्बन इलेक्ट्रॉन देता है थ्रू हाइपर कंजुगेशन, तो थोड़ा मुश्किल होता है देने में, ठीक है। तो ये प्लस एम पावर हो गया, तो बेटर प्लस एम पावर किसका है, ओ एच का है। तो एच का प्लस एम बेटर होगा तो क्या होगा, आपका जो ऑप्शन बी का जो रिंग होगा इलेक्ट्रोफाइल के रिएक्शन के लिए ज़्यादा प्रोन होगा, यानी ज़्यादा रिएक्टिव होगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। तो बच्चों लोग इस तरह के क्वेश्चन के एनालिसिस के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों लोग आपके सामने क्वेश्चन दिया हुआ है और बोला गया है कि इन चारों में से कौन सा ऐसा होगा जो इलेक्ट्रोफिलिक नहीं होगा। तो ध्यान देना, पहले ऑप्शन में कटायन है और इसका ऑक्टेट पूरा नहीं है। तो इलेक्ट्रोफाइल होने के लिए क्या होता है कि उसका ऑक्टेट पूरा नहीं होना चाहिए, यानी उस इलेक्ट्रॉन का डिफिशिएंसी होना चाहिए। तो पहला जो क्लोरीन पॉजिटिव है उसमें इलेक्ट्रॉन का कमी है। बी एस थ्री में क्या है, न्यूट्रल है, बट यहाँ पे वैकेंट ऑर्बिटल खाली है, प्लस इसका छः इलेक्ट्रॉन होता है आउटरमोस्ट सेल में, यानी इसका भी ऑक्टेट पूरा नहीं है, तो ये भी इलेक्ट्रोफाइल होगा, भी इलेक्ट्रोफाइल होगा। डी ऑप्शन में क्या है, कटायन यानी कार्बन पे चार्ज पॉजिटिव है, तो यहाँ भी छः इलेक्ट्रॉन होगा सिस्टम में आउटरमोस्ट सेल में, तो ये भी क्या होगा, इलेक्ट्रोफाइलिक होगा। तो इसमें जो ऑप्शन होगा डी, डी ध्यान देना, डी में जो एस थ्री प्लस है उसमें ओ पे पॉजिटिव तो है बट ओ पे तीन बॉन्ड बना हुआ है और ओ पे लोन पेयर है, तो इसका ओ का होता है ऑक्टेट पूरा, ऑक्टेट इज कंप्लीट। तो ऑक्टेट कंप्लीट होगा तो इस केस में जो ओ सेंटर है इलेक्ट्रोफाइल की तरह बिहेव नहीं करेगा, यानी ये जो एच थ्री प्लस है is not, is not electrophilic. तो ऑप्शन सी जो होगा ये होगा हमारा करेक्ट आंसर, ठीक है। तो ध्यान देना एच थ्री प्लस जो है वो इलेक्ट्रोफिलिक की तरह बिहेव नहीं करेगा। सिमिलरली अगर आपके पास एन एच फोर प्लस होगा तो एन एच फोर प्लस में भी क्या होता है, ऑक्टेट पूरा होता है, तो ये भी आपका इलेक्ट्रोफिलिक नहीं होता है। बात समझे? तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। इस तरह के सिंपल एनालिसिस के लिए हमारे साथ बने रहें। मिलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन में। बच्चों लोग आपके सामने चार कार्बोनाइन दिया हुआ है और बोला है इसको स्टेबिलिटी के अकॉर्डिंग अरेंज करना है। तो ध्यान देना, जब भी आपके पास कार्बोनाइन होगा तो उसको स्टेबिलिटी के अकॉर्डिंग अरेंज करना होगा, तो आपको एक बेसिक ऑर्डर फॉलो करना है। तो सबसे स्टेबल होता है आपके पास एरोमेटिक कार्बोनाइन, फिर ट्रिपल बॉन्ड सिस्टम ले लेना, ठीक है। ट्रिपल बॉन्ड के बाद होता है आपका रेजोनेंस, कि अगर अनायन रेजोनेंस कर सकता है तो उसको आगे लेना, ठीक है। तो अनायन रेजोनेंस जैसे एग्जांपल होगा इस तरह का अनायन, उसके बाद आपको लेना है double bond system, double bond के ऊपर नेगेटिव हो और उसके बाद सिंगल बॉन्ड का नेगेटिव लेना है। तो आप देखोगे इसमें तो ऑप्शन ए जो है ट्रिपल बॉन्ड है, यानी एस पी कार्बन है, उस पर नेगेटिव है। ऑप्शन टू और थ्री में आपका डबल बॉन्ड के ऊपर नेगेटिव है, बट ध्यान देना जो ऑप्शन थ्री में है यहाँ पे दो आर ग्रुप जुड़ा हुआ है, तो जो आर ग्रुप आप जोड़े हुए हो ये क्या करता है, ये आपका प्लस आई इफेक्ट शो करेगा और इस अनायन को अनस्टेबल करेगा। आपके पास बेंजीन सिस्टम में जो नेगेटिव बना हुआ है, यहाँ पे दो एक्स्ट्रा डबल बॉन्ड बना हुआ है जो बिहेव करता है जब माइनस आई की तरह, जो उसको स्टेबल करेगा। तो आपका सबसे स्टेबल क्या होगा, वन हो जाएगा, वन के बाद टू होगा, टू के बाद थ्री होगा, और फोर्थ जो है उसमें सिंगल बॉन्ड पर नेगेटिव जो सबसे अनस्टेबल होगा। तो आप इस ऑर्डर को फॉलो करोगे तो हाईएस्ट होगा वन, वन के बाद टू, टू के बाद थ्री, थ्री के बाद फोर, यानी ऑप्शन सी होगा इसका करेक्ट आंसर। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट, उसका एनालिसिस और सॉल्यूशन। इस तरह के सिंपल एंड क्लियर एक्सप्लेनेशन के लिए हमारे साथ बने रहें। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों आपके सामने I minus B R minus C L minus दिया हुआ है और बोला है इनको इनके न्यूक्लियोफिलिसिटी ऑर्डर के अकॉर्डिंग अरेंज करना था ना। इसमें हम एज्यूम करते हैं कि सॉल्वेंट आपका क्या है, पोलर अप्रोटिक है, यानी अनायन के सॉल्वेशन को हम डिस्कार्ड कर रहे हैं। नॉर्मली कुछ नहीं दिया जाता तो सॉल्वेंट को पोलर अप्रोटिक मान लेना, ठीक है। तो इस सॉल्वेंट में जब भी बात करते हैं न्यूक्लियोफिलिसिटी का, तो डाउन the group में क्या होता है, न्यूक्लियोफिलिसिटी क्या होता है, बढ़ता है, यानी सबसे बेटर न्यूक्लियोफाइल इसमें होगा आई माइनस, फिर बी आर सबसे खराब होगा सी एल माइनस। तो इस ऑर्डर को देखोगे तो आपका जो ऑप्शन ए होगा, ए होगा करेक्ट, ठीक है। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों लोग आपके सामने चार कैटायन का लिस्ट दिया हुआ है, बोला है इसमें सबसे स्टेबल कौन होता था ना। इसमें सिंपली आपको क्या करना है, अल्फा एच निकालो। तो पहले कैटायन का अल्फा एच जीरो है, सेकंड कैटायन का अल्फा एच क्या होगा, तीन होगा, थर्ड वाले का अल्फा एच कितना है, छः है, यानी जो अल्फा पोजीशन उसका एच को हम काउंट कर रहे हैं। डी वाले ऑप्शन का जो अल्फा पोजीशन है उसका, उसमें कितना एच होगा, अल्फा एच होगा नाइन। तो जितना ज़्यादा अल्फा एच होगा उतना स्टेबिलिटी क्या होता है, ज़्यादा होता है ड्यू टू हाइपर कंजुगेशन। तो आपका जो ऑप्शन डी होगा ये सबसे मोस्ट स्टेबल होगा इन सारे में। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का simple and clear explanation and solution. मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों इस क्वेश्चन में आपसे बोला गया है कि कौन सा कैटायन मोस्ट स्टेबल होगा। तो ध्यान देना पहला कैटायन का अल्फा एच का नंबर कितना है, तीन, सेकंड का अल्फा एच का नंबर कितना है, छः, थर्ड वाले का अल्फा एच नंबर कितना होगा, नाइन होगा, ठीक है। थर्ड वाले फेयर को मैं आपको लिख के दिखा दे रहा हूँ बेसिकली फेयर क्या है, तो बेसिकली टर्सरी ब्यूटाइल कैटायन है, बात समझे। और डी ऑप्शन जो है वो बेंजाइलिक कैटायन है, तो इसमें रेजोनेंस हो रहा है, अल्फा जीरो बट इसमें रेजोनेंस हो रहा है। तो नॉर्मली क्या होता है कि जिस कैटायन में रेजोनेंस होता है उसका स्टेबिलिटी ज़्यादा होता है, हाइपर कंजुगेशन से बेटर होता है रेजोनेंस। बट ध्यान देना आपके पास एक एक्सेप्शन होता है। एक्सेप्शन क्या होता है कि जब भी आपके पास नाइन अल्फा एच दिखेगा तो नाइन अल्फ़ा एच का जो केस होता है यानी टर्सरी ब्यूटाइल जो कटायन होता है वो आपके बेंजाइलिक कटायन से ज़्यादा स्टेबल होता है। एक्सेप्शन आप याद रखो क्योंकि नीट में बहुत बार पूछा है, नॉर्मली ये भूल जाओगे तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा, ठीक है। तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा इसमें मोस्ट स्टेबल होगा ऑप्शन सी। तो बच्चों लोग ये था इस क्वेश्चन का सिंपल एक and clear explanation and solution. इस तरह के सॉल्यूशंस और एनालिसिस के लिए हमारे साथ बने रहें। मिलते हैं हम लोगों को नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों वापस हमने बोला हुआ इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है कि आपके पास एक साइक्लिक हाइड्रोकार्बन ए दिया हुआ है, उसके पास बोला गया है कि उसमें जितना भी कार्बन और हाइड्रोजन है वो सिंगल प्लेन में है, ठीक है, और all the carbon carbon bond have same length but less than 1.54, जो कि कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड का होता है। यानी इसका मतलब क्या है, सेम प्लेन है तो आपका कार्बन sp2 होगा प्लस sp2 होगा तो क्या होगा, सी सी बॉन्ड लेंथ क्या होगा, थोड़ा छोटा होगा, ठीक है। तो प्योर डबल बॉन्ड होता तो बॉन्ड लेंथ 1.34 होता, प्योर सिंगल बॉन्ड होता तो बॉन्ड लेंथ होता 1.54, लेकिन बोला कि बॉन्ड लेंथ 1.34 से बड़ा है और 1.54 से छोटा है, इसका मतलब बीच में है, तो बीच में इसका मतलब कहीं ना कहीं फिगर में रेजोनेंस हो रहा होगा। तो इसका हिंट आप सोच सकते हो कि बेंजीन रिंग का हम बात कर सकते हैं। बेंजीन में सारा कार्बन प्लेन में होता है, सारा बॉन्ड लेंथ क्या होता है, सेम होता है, क्योंकि अल्टीमेटली इसमें रेजोनेंस हो रहा होता है ना, तो बॉन्ड का जो नेचर है वो रिडिस्ट्रीब्यूट होता है, ठीक है। तो एक्स वाई आपस में डबल बॉन्ड इंटरचेंज करेगा तो बॉन्ड लेंथ क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा। अब इसमें क्या होता है, कार्बन का हाइब्रिडेशन क्या होता है, sp2। अब कार्बन sp2 हो जाएगा इसमें, तो sp2 का एंगल कितना होता है, 120। तो इसका जो ऑप्शन होगा ऑप्शन डी होगा इसका करेक्ट। तो बच्चों लोग ये था इस क्वेश्चन का सिंपल एनालिसिस। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में।